सो गाइस, आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि फेसबुक का जो चैट प्लगइन ऑप्शन होता है वो क्या होता है। काफ़ी सारे लोगों को ये कंफ्यूजन रहती है कि आखिर ये क्या होता है, इससे benefits क्या क्या होते हैं। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि आप फेसबुक का चैट प्लगइन ऐड कैसे कर सकते हैं अपने फेसबुक पेज पे या अपने फेसबुक जो भी आपका बिजनेस है, वेबसाइट वगैरह जो भी है, उस पर कैसे ऐड करेंगे। पहले मैं बात करूंगा इस Facebook chat plugin होता क्या है। Facebook chat plugin को अगर एक्सप्लेन करूँ तो मैं ये मैसेंजर की तरह होता है। आपके पेज पे अगर फेसबुक का चैट प्लगइन ऑन है, ठीक है, और अगर कोई व्यूअर आता है आपके पेज पे, कोई ऑडियंस आता है आपके पेज पे, आपके पेज के बारे में जानने के लिए या आप जो भी चीज़ कर रहे हैं उसके बारे में जानने के लिए, तो वो आपको मैसेज कर सकता है, ठीक है। अब ये आप कहेंगे कि ये तो मैसेंजर पे भी होता है, जैसे कि जो नॉर्मल मैसेंजर यूज़ करते हैं वो मैसेज करेगा, फिर आप उसे रिप्लाई देंगे। बट इसमें क्या होता है कि Facebook chat plugin में आप ऑटो रिप्लाई दे सकते हैं, यानी आप कुछ क्वेश्चन सेट कर सकते हैं, उसके रिलेटेड आप आंसर सेट कर सकते हैं अपने फेसबुक पेज पे। अगर कोई कस्टमर क्वेरी करता है उस चीज़ के बारे में, वो क्वेश्चन पूछता है, तो उसका ऑटोमेटिक जो आंसर है वो उसे सेंड हो जाएगा। तो ये होता है हमारा Facebook chat plugin, यानी आपको उस टाइम पे अवेलेबल रहने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप कहीं बाहर हो, आपको नहीं पता है किसका मैसेज आया किसका नहीं आया, तो अगर उसने जो क्वेश्चन आपने सेट किए हैं, अगर उसी के रिलेटेड उसने कुछ क्वेश्चन पूछे या क्वेरी की आपके पेज के बारे में और उससे रिलेटेड आंसर अगर आपने वहाँ पे ऐड करके रखा हुआ है, तो वो आंसर जो है गाइस वो ऑटोमेटिक उसे सेंड हो जाएगा। तो ये हमारा फैसिलिटी रहता है एक हमारे Facebook chat plugin में। तो इससे बेनिफिट क्या होता है गाइस मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि अगर कोई व्यूअर आपके पेज पे आता है तो आपके पेज के बारे में अगर वो क्वेरी करता है या किसी चीज़ के बारे में जानना चाहता है, तो अगर उसे तुरंत रिप्लाई जाता है तो उसे ये लगता है कि हाँ, ये जो फेसबुक पेज क्रिएटर है ये, ये व्यूअर्स को इंपॉर्टेंस देता है, व्यूअर के बारे में सोचता है, ठीक। इससे क्या होता है कि आपका जो ऑडियंस है वो आपसे ज़्यादा जुड़ने की कोशिश करती है और जुड़ते जुड़ते इससे क्या होता है बहुत सारे लोग आपके एक ग्रुप सा बन जाता है जब आप ऐसी चीज़ें ऐड करते हैं, जिससे क्या लगे कि सामने वाले को लगे कि आप उसे इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, ठीक है। अगर आप ऐसी चीज़ें करते हैं तो, तो इस तरीके से एक फॉलोअर्स का जो हमारा सिलसिला होता है वो बढ़ता है, ठीक है। और फॉलोअर्स बढ़ेंगे तो आपका पेज ज़्यादा से ज़्यादा ग्रो होगा, जल्दी से जल्दी ग्रो होगा और आप एक ब्रांड वैल्यू बन जाएंगे। लेकिन आपको ये चीज़ ऐड करना पड़ेगा, आपको ये सारी इंपॉर्टेंस इसकी समझना पड़ेगा कि फेसबुक हमें जो फैसिलिटी दे रहा है आखिर इसका यूज़ क्या है, इसके benefits क्या क्या हैं। सो गाइस ये हो गए Facebook chat plugin के बारे में। अब मैं बताता हूँ कि Facebook chat plugin ऐड कैसे करते हैं। इसके लिए मैं आपको अपने फ़ोन स्क्रीन पर लेके चलूंगा गाइस। चलते हैं फ़ोन स्क्रीन पर एंड जानते हैं कि कैसे अपना फेसबुक प्लगइन ऐड कर सकते हैं, चैट प्लगइन। सो गाइस यहाँ से पहले ओपन कर लेंगे फेसबुक अपना। एंड गाइस मैं आपको लास्ट में ये भी दिखाऊंगा कि जब हम सेट करते हैं अपना ऑटोमेटिक क्वेश्चन आंसर, ठीक है, तो उसके बाद वो सही में काम करता है, यानी कोई अगर हमें मैसेज करे तो उसका ऑटोमेटिक रिप्लाई जाता है यानी वो भी हम चेक करके दिखाएंगे, ठीक है, इस वीडियो में। तो आप एंड तक बने रहना। सो गाइस यहाँ से मैं अपने पहले पेज पे आ जाता हूँ कि मेरा पेज जो है, ठीक है, यहाँ पे जैसे मान लीजिए यहाँ पे मेरे दो पेज हैं, झाजी के टेक और मनीष झा। तो मनीष झा वाला जो पेज है इस पर मैं ऐड करके दिखाऊँ क्योंकि झाजी के टेक पे ऑलरेडी ऐड है, तो मनीष झा वाले पे ऐड नहीं है, तो मनीष झा पे ऐड करके दिखाऊँ कि कैसे हम Facebook chat plugin ऐड करते हैं। तो इसे टैप करेंगे, ये गाइस मेरा पेज है, ठीक है, और सो इस पेज पे मैं अब इस पर ऐड करूँगा अपना। सो गाइस यहाँ से आ जाना है आपको, ऊपर जो सेटिंग का ऑप्शन शो हो रहा है उस सेटिंग के ऑप्शन पे आना है आपको, एंड इसे टैप किया हमने।
टैप करने के बाद गाइस यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आ जाएंगे आपके पास, जिसमें से आपको आना है मैसेजिंग के ऑप्शन पे, ठीक है। मैसेजिंग के ऑप्शन को टैप करते हैं एंड यहाँ आने के बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ पे ऑटोमेटेड एफ ए क्यूज़, यानी introducing new customers to your business by starting chats with shortcuts to frequently asked question, ठीक है। तो अगर आप यहाँ से ग्रीटिंग मैसेज यानी वेलकम, जो न्यू कस्टमर्स होते हैं ग्रीट करते हैं हम हेलो आए करके, तो वो करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ये जो ग्रीटिंग मैसेज का ऑप्शन है इसे टैप करेंगे, ये ऑन हो गया, ठीक है। और हमारा ग्रीटिंग ये है, hey welcome to my shop, feel free to explore the F A Qs और आस्क एनी क्वेश्चन, ठीक है। अगर आप इसे चाहें तो एडिट भी कर सकते हैं, जो भी लिखना चाहे। मैं सिर्फ आपको डेमो के लिए बता रहा हूँ। एडिट करने के लिए आपको इसे भी क्लिक करना है। आप चाहें तो वो ये कट करके यहाँ से यहाँ से कट कर देंगे इसे, और जो भी आप करना चाहें यहाँ से एडिट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसे ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। मैंने आपको समझाने के लिए बता दिया। अगर आप इसे ऑन करते हैं तो इसमें आपको शो हो जाएगा कि thanks for your message, we are awake and can't respond right now, यानी मैं आपके मैसेज के लिए शुक्रिया, अभी मैं यहाँ पे नहीं हूँ जिसके कारण मैं आपको रिस्पॉन्स नहीं दे सकता, ठीक है। हम जल्दी आपको रिस्पॉन्स देने की कोशिश करेंगे, we appreciate you reaching out, ठीक है। तो ये आप चाहें तो ऑन कर सकते हैं, अदरवाइज मैं इसे ऑफ रखता हूँ, ठीक है। इसके अलावा जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो ऊपर एक ऑप्शन है क्वेश्चंस एंड आंसर्स का, जिसमें लिखा हुआ है क्रिएट योर ऑन, मैनेज और ब्राउज क्वेश्चन, ठीक है। तो इसे टैप करेंगे एंड यहाँ से आप क्वेश्चंस ऐड कर सकते हैं। पहले हमें सजेशन में कुछ क्वेश्चन लिखे हुए हैं, जैसे कि can you tell me more about yourself, can I learn more about your background, are you available to chat, या वेयर आर यू लोकेटेड, ठीक है। जैसे मैं इसमें से कोई एक क्वेश्चन का आपको डेमो देकर बताता हूँ। जैसे मुझे लिखना है कि can you tell me more about yourself, यानी कोई व्यूअर हमसे ये क्वेश्चन पूछ रहा है can you tell me more about yourself, तो इस क्वेश्चन का आंसर हम ऐड कर लेंगे पहले ही। जो यहाँ पे आंसर का ऑप्शन दे रखा है बॉक्स, उस पर हम टैप करेंगे एंड यहाँ पे हम आंसर लिख देते हैं, जैसे कुछ भी लिख देते हैं। सो गाइस ये मैंने अभी के लिए आंसर यहाँ पे सिलेक्ट करके रख लिया। आप चाहें तो इसके अलावा और अपने जो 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 भी आपका बिजनेस है, जिस बारे में भी आप कर, काम कर रहे हैं उसके बारे में यहाँ पे आंसर एडिट करके रख सकते हैं। और इसे यहाँ से नीचे सेव कर लेंगे। ये गाइस हो गया हमारा सेव, देख सकते हैं आप ऊपर आ भी गया हमारा ऊपर सेव में उसका क्वेश्चन के साथ आंसर। इसी तरह आप जितने भी यहाँ पे आंसर्स हैं, जैसे कि are you available to chat, अगर मैं यहाँ पे नो लिखना चाहूँ तो यहाँ पे नो लिख देता हूँ और इसे सेव कर लेता हूँ। यानी जब भी कोई ऐसा मैसेज करेगा तो मेरे जो आंसर होंगे वो नो में जाएगा उसे, ठीक है। ये आंसर सेव हो गया। अब ये तो हो गया सजेस्टेड क्वेश्चन, जो हमें फेसबुक खुद अपनी तरफ से सजेस्ट कर रहा है कि आप इन सब क्वेश्चंस के आंसर ऐड करके रखो, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई आप क्वेश्चन ऐड करना चाहते हैं तो नीचे एक ऑप्शन है ऐड ऐड क्वेश्चन का, तो इस ऐड क्वेश्चन का जो ऑप्शन है इसे टैप करेंगे एंड यहाँ पे अपने क्वेश्चंस लिख सकते हैं। जैसे कि जैसे कि मैं एक छोटा सा आंसर देके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे किसी ने हेलो लिखा, ठीक है, और यहाँ पे हमने आंसर में हाई लिख दिया कि किसी ने अगर हमें हेलो किया तो उसके आंसर में हम उसे हाई लिख रहे हैं। इसे सेव कर लेते हैं यहाँ से।
ये हो गया सेव। तो इस तरीके से गाइज आप अपने क्वेश्चंस ऐड कर सकते हैं और क्वेश्चंस के आंसर ऐड कर सकते हैं ताकि आपको अगर बाहर रहें तो ऑटोमेटिक आंसर उसे चला जाए। अब हम देखते हैं कि सही में ये काम करता है या नहीं, ठीक है। तो गाइज मैं अपनी दूसरी आईडी पे आ गया हूँ, जिसे मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ से सर्च करके कि यहाँ मैसेज सही में काम करता है या नहीं। इस, लेकिन गाइज इसके लिए मैं आपको बता दूँ, एक मैसेंजर का जो ऐप है उसे आपको इंस्टॉल करके रखना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम सर्च कर लेते हैं मनीष झा को पहले, मनीष झा। तो नीचे आप देख सकते हैं मनीष झा के नाम से मेरी आईडी आ चुकी है, ठीक है। ये मेरा फेसबुक पेज है मनीष झा के नाम से, तो इसे ओपन करते हैं पहले। एंड मेरा इंटरफेस कुछ, जब भी कोई व्यूअर्स आएगा तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा मेरा फेसबुक पेज का। तो अब अगर हम इसे मैसेज करते हैं, क्योंकि इसी पे हमने ऑटोमेटिक आंसर अभी सेट किए हैं, तो इसे मैसेज करते हैं, देखते हैं काम करता है या नहीं, ठीक है। ये मनीष झा है, जैसे कि हेलो का रिप्लाई देते हैं, हेलो का मैं हमने आंसर सेट किया था, तो हेलो सेंड करके देखते हैं एक बार। ये देखिए हेलो की जगह हमें हाई का रिप्लाई आ गया, ठीक है। अब जैसे कि हमने और क्या सेट किया था, are you available to chat, ये हमने सेट किया था, तो इसका आंसर एक बार चेक कर लेते हैं इसे टैप करके। ये देखिए नो आ गया, हमने नो लिखा था, नो आ गया। और जैसे कि हमने ये भी लिखा था can you tell me more about yourself, या जो भी चीज़ था इसका भी हमने आंसर सेट किया था, तो इसे भी एक बार सेंड करके देखते हैं। ये देखिए I am YouTuber and this channel is all about Facebook tips and tricks. Guys ये बेनिफिट होता है हमें अपना Facebook chat plugin ऐड करने से, ठीक है गाइज। सो गाइज ये थी मेरी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में।